हाय, प्रज्ञा स्मार्ट क्लासेस में आप सभी का स्वागत है। मैं स्वप्निल चौरसिया एक बार फिर अपनी जो पुलिस आरक्षक कांस्टेबल की परीक्षा की थी तैयारी चालू की थी हमने, उसकी maths को आगे कंटिन्यू करना चाहेंगे। हमने लास्ट क्लास में साधारण ब्याज स्टार्ट किया था, जिसे हम आज शुरू करके आज उसको पूर्णतः समाप्त करने की कोशिश करेंगे पूरा पूरा, कि जितने प्रकार के क्वेश्चन हैं हमने कल आपको बहुत से प्रकार के क्वेश्चन करवा दिए थे, अब उसी को आगे कंटिन्यू करते हुए हम अपना आज की क्लास को समाप्त करने की कोशिश करेंगे। ठीक है, तो यहाँ पे आपको क्वेश्चन दिया गया है, ये वाला क्वेश्चन हमने होमवर्क में दे रखा था, तो यदि किसी का आंसर आया तो उसे कमेंट सेक्शन में कमेंट करना है, यही हमने बताया था। ठीक है, तो अब हम इसको सॉल्व करके दिखा देते हैं कि आपको बीस हज़ार के दो भाग दो भाग करके एक भाग को छह प्रतिशत और दूसरे भाग को कितना पाँच प्रतिशत की दर से उधार देने के बाद एक वर्ष बाद कितना दस सौ अस्सी का एस आई मिलता है। मतलब कुल एस आई आपको कितना एक हज़ार अस्सी रुपये मिलता है। ठीक है, एक हज़ार अस्सी रुपये आपको क्या मिल रहा है, एस आई मिल रहा है। ठीक है, तो उसमें आपने क्या काम करना है कि एक हज़ार अस्सी आपको एक हज़ार अस्सी रुपये तो एस आई कुल मिला है, पर आपको यहाँ पे ये चीज़ भी ध्यान रखना है कि आपके पास अमाउंट कितना है बीस हज़ार। उनने यहाँ पे ये तो बोला नहीं है कि दो बराबर भागों में उनने बांटना है, तो यहाँ पे जब तक ऐसा कुछ ना मिले तो आपको यहाँ पे ये नहीं मानना कि दस हज़ार ये हो गया, दस हज़ार ये हो गया। ठीक है, तो आपने माना कि एक भाग आपका क्या है एक्स है, तो दूसरा भाग अपने आप कितना हो जाएगा अपना बीस हज़ार माइनस क्या हो जाएगा एक्स, ये आपके क्या हो गए मूलधन। ठीक है, बस ये आपको पता कर लेना, इसके बाद जो होता है वो कर दीजिए। एक को आपको कितने छह प्रतिशत की दर से जमा दिया एक वर्ष के बाद, ठीक है, तो ये ये आपका क्या बन गया ब्याज निकल आएगा, इसको हल करेंगे। और दूसरे को कितने पे, दूसरे पे आपको कितने का, आपको पांच प्रतिशत के दर से एक वर्ष के लिए ये भी क्या आ जाएगा ब्याज। तो इन दोनों को जोड़ेंगे तो वो कुल ब्याज कितने के बराबर बोला है उनने दस सौ अस्सी। ये आपका समीकरण जम गया। तो बस जो चीज बोलते हैं वही अपन कर देते हैं, जिससे आपको ना दिक्कत होती ना परेशानी। ठीक है, तो आपने इसको हल किया, यहाँ पे आपने इसको हल किया कैसा कि सबसे पहले अपन ने इसको हल किया कितना आ गया छह एक्स बटे सौ प्लस, यहाँ पे आपने इसको हल किया तो यहाँ पे कुछ कट रहा था तो हमारी इच्छा तो अभी नहीं है काटने की, एल सी एम ले लो कितना, एल सी एम ले लेंगे हम, एल सी एम आपका कितना आ जाएगा एक हज़ार, ऊपर आपने इसको हल किया कितना आ गया दो हज़ार माइनस एक्स और ब्रैकेट के बाहर क्या है पाँच है, बराबर में कितना चल रहा है दस सौ अस्सी। ठीक है, ये हो गया। अब यहाँ पे आप इसको हल कर दीजिए फटाफट, एल सी एम कितना आने वाला है आपका सौ। ठीक है, यहाँ पे आ जाएगा छह एक्स प्लस, यहाँ पे अंदर गुणा कर देंगे कितना आ जाएगा बीस हजार था। ठीक है, तो यहाँ पे आपका आ जाएगा पांच दूनी दस और फिर कितने जीरो चार जीरो और, ठीक है, और माइनस में कितना चल रहा है पांच एक्स बराबर, यहाँ पे भी कितना आ जाएगा अस्सी और यहाँ पे दो जीरो इसके लग जाएंगे, ये दस अपना यहाँ पहुंच जाएगा। ठीक है, तो अभी अपन इसको हटा देते हैं। ठीक है, तो अगली बार आपका बनेगा क्या, अगली बार आपका बनेगा यहाँ पे बचेगा एक्स बराबर, यहाँ पे आपका आ जाएगा एक सौ आठ और एक जीरो, ये हो गया एक सौ एक हजार अस्सी, फिर इसमें दो जीरो और लगा दिए और माइनस कर देंगे हम कितने जीरो के साथ, पांच जीरो के साथ इसे माइनस कर देंगे। तो x की वैल्यू कितनी आ जाएगी, यहाँ पे तीन जीरो, ठीक है, और यहाँ पे क्या आ जाएगा आठ, ठीक है, और यहाँ पे जीरो और एक, मतलब कितना आ गया, x की वैल्यू कितनी आ गई आपकी आठ हज़ार। तो यहाँ से आपको पता चल गया x की वैल्यू कितनी आई आठ हज़ार। तो भैया यदि आपको ये दिख रहा है कि सर आपने तीन स्टेप में किया इतना समय, तो बिल्कुल नहीं, हम आपको ये एक स्टेप में भी हल करके बताएंगे अगले क्वेश्चन में, ठीक है। तो ये आपका हो गया, x की वैल्यू कितनी आ गई आपके पास आठ हज़ार। तो आपको एक वैल्यू आ गई आठ हज़ार, तो दूसरा भाग क्या होगा, एक हो गया आठ हज़ार, ठीक है, दूसरा कितना आठ हज़ार कम कर दो कितना हो जाएगा बारह हज़ार। तो आंसर क्या आ गया आठ हज़ार और बारह हज़ार, ये आपके आंसर। तो बस जो चीज़ बोली जाएगी वो अपन करते जाएंगे, आंसर एकदम इजी तरीके से निकलते आएंगे। तो ये हो गया बेसिक टाइप का ये सवाल, क्लियर। अब चलते हैं अपन अगले क्वेश्चन के पास, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपके लिए आ रहा है, अगला क्वेश्चन ये रहा कि तीस हजार रुपए की राशि दो भागों में इस प्रकार बांटी कि दस प्रतिशत और पाँच प्रतिशत के उधार देने के बाद एक वर्ष के बाद कुल बाईस सौ का एस आई प्राप्त हो। तो अब हम यहाँ पे एक लाइन में, तो हमने माना एक हिस्सा एक्स है, एक्स पे दस प्रतिशत का ब्याज मिला बटे में सौ, एक को लिखने की जरूरत नहीं, प्लस यहाँ पे दूसरा हिस्सा हो जाएगा तीस हजार, क्या हो गया तीस हजार, और गुणा में कितना हो जाएगा आपका, गुणा में आ जाएगा आपका कितना पाँच, और बटे में कितना आ जाएगा सौ, ठीक है, और बराबर में कितना आ जाएगा आपका बाईस सौ, ठीक है, ये आ गया। और यहाँ पे थोड़ा सा हमने इस तरीके से जमाना है, कितना तीस हजार माइनस एक्स और ब्रैकेट में कितना आ जाएगा आपका पाँच, बटे में कितना आ जाएगा सौ, ठीक है। बस इसको आपने हल हल करने की कोशिश की, कैसा कि एल सी एम कितना आएगा सौ, ठीक है, तो यहाँ पे बचेगा आपका दस एक्स प्लस तीन पाँच पंद्रह और कितने जीरो चार जीरो, और माइनस में कितना पाँच एक्स, और लघुत्तम जो दस आएगा वो सौ आएगा वो यहाँ जाके गुणा हो जाएगा, तो दो जीरो और ये दो जीरो और, ठीक है, ये लग गए। बस अब यहाँ पे आपको दिख रहा है अंतर इनका कितना आया पाँच एक्स, और इन दोनों का अंतर तो चार जीरो जो जो कहते आने वाले हैं, और बाईस में से सात गए कितने बचेंगे, बाईस में से सात गए आपके कितने बचने वाले हैं, बाईस में से सात गए पहले पाँच और दो सात, सात बचेंगे, बाईस में से पंद्रह गए कितने बचेंगे सात बचेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आपका आ गया सात हजार, एक्स बराबर कितना आ जाएगा पाँच एकम पाँच, पाँच एकम पाँच, ठीक है, बचे कितने अपने पास दो, तो पाँच चौके बीस, ठीक है, और तीन जीरो, मतलब एक्स का मान कितना आ गया चौदह हजार। देखिए इतना बड़ा सवाल लग रहा था पर हमने आपको बहुत इजी तरीके से हल कर दिया। तो वही चीज़ है भैया, जो चीज़ है बिल्कुल आसान और स्मूथ से आप बिल्कुल हल करते चलिए, कभी भी कोई चीज़ गलत नहीं होगी, ठीक है। तो x बराबर कितना आ गया आपका चौदह हजार। तो आपको एक हिस्सा क्या पता चल गया चौदह, ठीक है, दूसरा हिस्सा कितना आ जाएगा चौदह कम कर देंगे कितना आ जाएगा सोलह हजार, ठीक है, ये आपका आंसर, ठीक है। एक हिस्सा ये हो गया, दूसरा हिस्सा ये हो गया, ठीक है। तो इस तरीके से हमने इसको हल करके आपको दिखाया। तो वही है कि भैया कोई बड़ा क्वेश्चन नहीं है, कोई बड़ा तरीका नहीं है, बिल्कुल आसान चीज है, आपने आसान को आसान से ही तरीके से हल करके आंसर निकाल दिया। क्लियर है। चलिए अगले क्वेश्चन के पास चलते हैं।
अगला क्वेश्चन, पच्चीस हजार की दो राशियों के दो टुकड़ों को क्रमशः सात और आठ प्रतिशत को उधार देने पर कुल एस आई सोलह सौ मिलता है, तो उसके दो भाग क्या हैं? तो देखना इसको भी हम और शॉर्ट में हल करेंगे। यहाँ पे x गुणा सात, ठीक है, बटे में कितना है सौ, यहाँ पे प्लस यहाँ पे कुल एस आई सोलह सौ मिलता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका पच्चीस हजार माइनस का x गुणा में कितना आ जाएगा छह और बटे में कितना है सौ, ठीक है। दो टुकड़ों में इस प्रकार बांटी और कुल मिला के आपको जब कुछ नहीं है मेंशन तो अपन को एक साल का ही मानना है भैया। यहाँ पे आपको सौ सौ कितना आ गया आपका सोलह सौ, ठीक है। बस इसको हल कर देंगे अगली बार। तो सात एक्स माइनस कितना आ जाएगा सात एक्स प्लस कितना पच्चीस छक्का डेढ़ सौ, ठीक है, और तीन जीरो और और माइनस में कितना छः एक्स, यहाँ पे कितना आ जाएगा सोलह सौ और यहाँ के दो जीरो और, ठीक है। तो ये पहुंच गए। तो बस आपका x बराबर कितना बन रहा है, x बराबर आपका आ रहा है दस हजार। क्या आ रहा है आपका दस हजार। सोलह में से पंद्रह का चार जीरो जो कहते हो, ठीक है। तो x बराबर आ गया पंद्रह हजार, तो एक हिस्सा हो गया दस हजार, दूसरा हो जाएगा आपका पंद्रह हजार, ठीक है। तो ये आपका आंसर ये हो गया पहला और ये आ गया आपका दूसरा हिस्सा, ठीक है। तो ये बिल्कुल इजी तरीके से आंसर निकल रहे हैं। तो देख सकते हैं आपकी बड़े लगने वाले क्वेश्चन भी एक ही लाइन में होते हैं, ना इसमें कुछ याद करना ना कुछ, बस जो बोलते गए वो आप करते गए, ना कोई परेशानी हुई ना कोई दिक्कत। क्लियर। अपन चलते और आगे की ओर। अब देखिए दो राशियों में चार अनुपात तीन का अनुपात है, जबकि उन्हें क्रमशः दस प्रतिशत और आठ प्रतिशत की दर से छह वर्ष और पांच वर्षों के लिए उधार दिया गया, तो कुल ब्याज छत्तीस सौ मिलता है। तो राशियां क्या हैं? इस बार आपको अनुपातिक मान दे दिए गए, तो इसमें भी बिल्कुल परेशानी होना, जो होता है वही कर दो। देखना इसको भी, तो आपने माना एक की राशि कितनी है चार एक्स, हमने चार एक्स मान ली राशि, गुणा दस गुणा छह, ये हो गया पहले का ब्याज बटे में सौ। अब दूसरे के पास आए प्लस तीन एक्स गुणा आठ गुणा में कितना आ गया पांच बटे में आ गया सौ, बराबर में कितना आ जाएगा आपका छत्तीस सौ। क्लियर है, यहां तक कोई दिक्कत तो नहीं हुई? तो बिल्कुल दिक्कत नहीं हुई, ठीक है। अब यहां पे आपने इसको हल करना शुरू किया। कैसा कि यदि आपको दिख रहा है कि पूरी संख्या कट सकती है तो जीरो से एक जीरो हमने यहाँ पे काट दिया, यहाँ पे भी दस ही बनाएंगे हम, पांच एकम पांच, पांच दूनी दस, ठीक है। फिर यहाँ पे चार और यहाँ पे कितना आ जाएगा दस। इससे फायदा क्या होगा कि अपन को एल सी एम लेते समय दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। तो अब यहाँ पे संख्या भी छोटी हो गई, तो यहाँ पे आप आपका कितना हो गया चार छह चौबीस, चौबीस एक्स, ठीक है, और प्लस में कितना आया तीन चौके बारह, यहाँ पे हो गया बारह एक्स, बराबर में कितना आ जाएगा छत्तीस सौ और एक जीरो इसका लग जाएगा लघुत्तम लेने के बाद, ठीक है। तो यहाँ पे कितना आ जाएगा छत्तीस एक्स बराबर कितना आ जाएगा छत्तीस सौ, मतलब छत्तीस हजार। तो एक्स बराबर कितना आ गया आपका एक हजार। एक्स की वैल्यू कितनी आ गई एक हजार आ गई आपकी, एक्स की वैल्यू कितनी आ गई एक हजार। अब आपसे राशियां पूछी गई तो एक राशि है चार एक्स और एक है क्या तीन एक्स, तो तीन गुण चार गुणित गया कितना एक हजार बराबर चार एक्स, और तीन गुणित गया एक हजार मतलब तीन हजार। ठीक है, ये आपके आंसर क्लियर है, कोई दिक्कत नहीं, बिल्कुल आसान और इजी तरीके से हमने इसको हल किया। ठीक है, ये आपका आंसर आ गया, कोई दिक्कत तो नहीं हुई, बिल्कुल अनुपातिक मान पूछे थे वो हमने आपको करके दिखाए। ठीक है, तो इसी तरीके से जो बोलते जा रहे हैं वही आप करते जाइए, कभी भी आपके सवालों में दिक्कत नहीं होगी। साधारण ब्याज भी ये बहुत आसान है, तो आपको आसान तरीके से ही सीखते चलना है। क्लियर, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये आया। ठीक है, अगला क्वेश्चन क्या है, दो मूलधनों में नौ और दस का अनुपात है, यदि उनके उन्हें क्रमशः आठ और छह प्रतिशत की दर से तीन और पांच वर्षों के लिए उधार दे तो कुल ब्याजों का अंतर। तो ब्याजों का अंतर यहाँ पे क्या था आपको, यहाँ पे था आपको कुल ब्याज, ठीक है, यहाँ पे था कुल ब्याज, ठीक है, और अगला क्या आया आपको ब्याजों का अंतर कितना आता है, सोलह हजार अस्सी मिलता है। तो बस संभल के करना, एकदम से आपको कोई दिक्कत नहीं आएगी। ठीक है, तो यहाँ पे आपका आ गया नौ एक्स, ये हो गई राशि, इस पे आपने क्या आठ प्रतिशत का ब्याज दिया, कितने समय के लिए, तीन वर्ष के लिए, ये आपका क्या निकल आया कुल साधारण ब्याज। ठीक है, और दूसरी राशि आपकी है दस एक्स गुणा कितने छह गुणा पांच बटे में कितना सौ, ये आपका निकल आया क्या दूसरे का ब्याज निकल आया। अब इन दोनों का क्या दिया गया अंतर, मतलब इन दोनों के ब्याजों का अंतर, जितना इसको इसमें से घटाओगे बराबर किसका हो जाएगा सोलह हजार अस्सी, अंतर दिया गया ना कि, ठीक है, अंतर का मतलब ये हो कि यदि ये राशि कम आएगी तो आप, आपका आंसर माइनस में भी आएगा तो भी एक्सेप्टेबल होगा। अंतर का मतलब ये है किसी भी दो चीजों के बीच अंतर हमेशा कैसा पाया जाएगा, पॉजिटिव अंतर पाया जाता है, इस चीज का ध्यान रखना है आपको। यहाँ पे आपने हल किया, अब यहाँ पे हल करते समय आपको दिख रहा है कि इस तरफ तो दस पूरा पूरा नहीं कटेगा, इसीलिए अपन सौ को ज्यों का त्यों रखते हैं, तो अपन सबका गुणा कर लेते हैं। कैसा करेंगे, आठ यहाँ पे अपन करते हैं कितना नौ तिरी सत्ताईस, ठीक है, यहाँ पे कितना आ जाएगा नौ तिरी सत्ताईस, सत्ताईस में आठ के गुणा और कर दीजिए आठ सात छप्पन, ठीक है, नौ तिरी सत्ताईस और आठ सात छप्पन और आठ दूनी कितना हो जाएगा सोलह, सोलह और पाँच कितना हो जाएगा आपका सोलह पाँच हो जाएगा बाईस, ठीक है, कितना आ जाएगा आपका एक्स, कितना आ जाएगा दो सौ छब्बीस एक्स, ठीक है, आठ सात छप्पन, यहाँ पे हमने ये किया भैया सत्ताईस गुणा आठ, ठीक है, नौ का इसमें गुणा, तो यहाँ पे आठ सात छप्पन आ गया, यहाँ पे कितना आ जाएगा आपका पांच, ठीक है, आठ दूनी सोलह, सोलह और पांच कितना हो जाएगा आपका इक्कीस होता है, हाँ भैया सोलह और पांच इक्कीस हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे इस चीज को थोड़ा सा अपन इम्प्लीमेंट किया, कितना आ गया दो सौ सोलह, ठीक है, दो सौ सोलह एक्स आ गया, ठीक है, ये आ गया। फिर बटे में क्या सौ तो चला ही रहा था तो वो तो अपन ने गुणा में पहुंचा दिया, यहाँ पे कितना आएगा छह पंचे तीस, ठीक है, छह पंचे तीस और तीस में गुणा किया दस से तो कितना आएगा तीन सौ एक्स बराबर में यहाँ पे कितना आ जाएगा सोलह आठ सौ और माइनस में क्या चलेगा आपका दो जीरो और लग जाएंगे, ठीक है। बस अब इन दोनों का अंतर हमने बोला था कि यहाँ पे बड़ी संख्या तीन सौ दिख रही है पर परेशान नहीं होना है आपको, तो इन दोनों का अंतर आपको कितना दिख गया चौरासी। क्या दिख गया आपको? चौरासी। ठीक है, तो यहाँ पे इन दोनों का अंतर कितना दिख गया आपको? चौरासी। ठीक है, तो कितना आ जाएगा? चौरासी ही आएगा क्या? तो यहाँ पे अपन दो सौ सोलह इस तरीके से घटा देते हैं। ठीक है, तो दो सौ सोलह आप जैसे ही घटाएंगे तो कितना आ जाएगा? जैसे जीरो में से छह गया कितना बचेगा? चार। ठीक है, यहाँ पे आठ में से एक गया कितना आ जाएगा? नौ में से एक गया कितना बचेगा? आठ, और यहाँ पे x। ठीक है, तो एक सौ अड़सठ यहाँ पे है और जीरो लगा दिए। ठीक है, तो x की वैल्यू अब कितनी नजर आ रही है? तो x की वैल्यू अपन निकाल लेते हैं। x बराबर कितना आ जाएगा आपका? एक सौ अड़सठ और दो जीरो बटे में कितना आ जाएगा? चौरासी। ठीक है, अब यदि आप काटना काट सकते हैं तो आपका हमारे हिसाब से क्या चौरासी दूनी होता है कुछ, तो आपका चौरासी दूनी एक सौ अड़सठ होता है। ठीक है, तो चौरासी एकम चौरासी और यहाँ पे कितना आएगा? तीन जीरो से तीन जीरो रहने देना, चौरासी दूनी, तो आपका x की वैल्यू कितनी आ गई आपकी? दो हजार। ठीक है, कितनी आ गई आपकी? दो हजार। बस x की वैल्यू दो हजार आ गई। अब आपसे पूछा गया दोनों भाग क्या है, तो एक है दो दूनी अठारह हजार, ठीक है, और एक है आपका दस दूनी बीस हजार। ठीक है, दस दूनी कितना है आपका? बीस हजार। ठीक है, उनके ब्याजों का अंतर है। ठीक है, ये तो आपके मूलधन है, मूलधनों का अंतर तो आपको दिख रहा है, लेकिन यहाँ पे दिया गया है ब्याजों का अंतर, तो इस तरीके से आंसर ये आया। ठीक है, और यदि ब्याज पूछ लिया जाए तो अपन ब्याज निकाल देंगे। अब तो जो भी पूछा जाएगा आप आसान तरीके से उसको हल कर सकते हैं। क्लियर है? तो बहुत आसान चीज है, तो आसान तरीके से ही सीखते चलना है आपको। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि बीस हजार रुपए की राशि को दो ऐसे भागों में भागों को क्रमशः आठ प्रतिशत और पांच प्रतिशत की दर से पांच वर्ष और कितने चार वर्षों के लिए अलग अलग उधार देने पर कुल मिश्र धन। इस बार क्या दिया गया? अभी तक अपन को ब्याज मिल रहा था, ब्याजों का अंतर मिल रहा था, अब क्या आ गया? मिश्र धन। तो यहाँ पे आपके पास दो तरीके हैं, या तो पहले अपन मिश्र धन को भी कुछ ना कुछ निकालें और फिर हल करें, नहीं तो फिर डायरेक्ट अपन हल कर सकते हैं। क्या कि यदि आपको दोनों राशियों का दो भागों में क्रमशः आठ प्रतिशत और पांच प्रतिशत के ब्याज से पांच वर्ष और चार वर्ष के लिए अलग अलग उधार देने पर कुल मिश्र धन कितना? छब्बीस हजार चार सौ मिलता है। ठीक है, तो यहाँ पे आपको दिख रहा है, तो यहाँ पे इसको हम दो तरीके से कर सकते हैं। कौन सा? पहला मिश्रधन के फॉर्मूले से भी, और दूसरा क्या तरीका है? दूसरा तरीका है आपके पास क्या कि अपन को पता चल रहा है कि बीस हजार पे छब्बीस हजार चार सौ ब्याज कितना समझ में आ रहा है, कुल ब्याज आपको समझ में आ रहा है छब्बीस कितना चौसठ सौ रुपये ब्याज समझ में आ रहा है, तो वो भी कर दीजिए। हम दोनों तरीके से हल करके दिखाएंगे। यदि आपको मिश्रधन के हिसाब से करना मिश्रधन के हिसाब से, नहीं तो साधारण ब्याज निकाल लेते हैं। कैसा देखना, तो कुल ब्याज कितना आ जाएगा दोनों का? कुल ब्याज आपको दिख रहा है बीस हजार रुपये आपके क्या है, ये आपका बीस हजार रुपये आपका क्या है, मूलधन है कुल। ठीक है, यहाँ पे आपको छब्बीस हजार चार सौ कुल मिला के मिल रहा है, और यहाँ पे आपको पुराना मिश्रधन कितना है कुल मिला के बीस हजार, तो ब्याज कुल कितना निकल रहा है, ब्याज आपका आ जाएगा चौसठ सौ। चौसठ सौ रुपये आपको क्या मिला है, ब्याज मिला है। तो बस जैसा अपन करते थे वैसे ही कर दीजिए, बस एक स्टेप हमने यहाँ पे थोड़ा सा चेंजेस लाए हैं। जी, तो यहाँ पे आपने क्या किया कि आपने मानी एक राशि x, x को हमने कितने आठ प्रतिशत वार्षिक ब्याज दर से पांच वर्षों के लिए दिया।
ठीक है, और दूसरी हमने मानी कितनी, बीस हजार माइनस एक्स, और दूसरे को हमने कितने समय के लिए, पांच प्रतिशत दर से चार वर्षों के लिए दिया, ये आ गया सौ। ठीक है, बस अब इसको अपन हल कर बराबर में कितना हो जाएगा, कुल ब्याज आ जाएगा चौसठ सौ, ये अपन ने निकाला है। ठीक है, ये आपने हल कर दिया। ठीक है, इसको अपन हल करते हैं, कितना, पांच एकम पांच, पांच दूनी दस, चार एकम चार, चार दूनी आठ और चार पंचे कितना हो जाएगा बीस। ठीक है, यहाँ पे भी आप इस तरीके से काट सकते हैं, बीस एकम बीस और बीस पंचे सौ, पांचों के बीस, बीस पंचे सौ। ठीक है, ये आ गया। यहाँ पे क्या बचा आपका दो एक्स, ठीक है, और प्लस में यहाँ पे कुछ नहीं बचा, कितना बचा दो हजार, बीस हजार माइनस का एक्स बराबर में यहाँ पे चौसठ का पांच में गुणा किया, पांचों के बीस और पांच छक्का तीस और दो बत्तीस, ये तीन सौ बीस ये आ गया, और यहाँ पे दो जीरो, तो आपका यहाँ पे देख रहे हैं इन दोनों का अंतर कितना आ गया एक्स, एक्स बराबर कितना हो जाएगा यहाँ पे आपका बारह हजार, क्या आ जाएगा x बराबर आ गया बारह हजार। दिख रहा है बीस हजार और बत्तीस हजार में अंतर कितना है बारह हजार, तो एक राशि आ गई आपकी कितनी बारह हजार, दूसरी अपने आप कितनी पता चल रही है आठ हजार, इन दोनों का कुल मिला के ब्याज कितना आ जाएगा चौसठ सौ। तो ये आपका दूसरा तरीका हो गया। ठीक है, अगला क्वेश्चन इसी सेम टाइप में आपको मिलेगा तो हम उसको मिश्रधन के फॉर्मूले से आपको हल करके दिखाएंगे। क्लियर है? तो ये हमने देखिए पहले हमने निकाल लिया कुल ब्याज और ब्याज को हमने जमा के कर दिया, तो बस दो लाइनों में आंसर आ जाना है, कोई दिक्कत नहीं, कोई परेशानी नहीं। तो जितने प्रकार के क्वेश्चन है हम सब आपके लिए एक एक करके करवाते जा रहे हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने ये है, दो राशियों में चार अनुपात पांच का अनुपात है, यदि उन्हें क्रमशः आठ प्रतिशत छः और छः प्रतिशत की दर से चार वर्ष और छः वर्ष के लिए उधार दिया जाए तो कुल मिश्रधन आपको बारह हजार आठ सौ मिलता है। ठीक है, कितना बारह हजार अस्सी, सॉरी क्या बारह हजार अस्सी मिलता है। तो अब यहाँ पे आपको पिछली बार हमने क्या बोला था आपसे, क्या कि यहाँ पे आपको हमने पिछली बार आपको ब्याज निकाल दिया था और उसको हल कर दिया था, पर इस बार ब्याज की जरूरत आपको यहाँ पे निकल भी नहीं सकता क्योंकि आपको यहाँ पे मिश्रधन नहीं है। तो हम यहाँ पे इस बार मिश्रधन के सूत्र से सीधा सीधा हल करने की कोशिश करेंगे। यहाँ पे क्या आ जाएगा चार एक्स आपका क्या हो जाएगा मूलधन गुणा में एक धन, और यहाँ पे आपको फिर से हम बताना चाहेंगे मिश्रधन बराबर क्या होता है साधारण ब्याज के रूप में, तो मूलधन कोष्टक में एक धन are into T upon में कितना आ जाता है हंड्रेड। ठीक है, ये आपका आ जाता है। यदि किसी को आ रहा है वो वाला याद फॉर्मूला कौन सा, कोष्टक क्या मिश्रधन बराबर मूलधन कोष्टक में एक धन आर बट्टे सौ के ऊपर टी की पावर, तो वो कब होता है जब आपका चक्रवृद्धि ब्याज होता है तब आपका वो वाला फॉर्मूला होता है। तो यहाँ पे ये वाला फॉर्मूला लगा रहे हैं, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा आपका आठ गुणित का कितना आ जाएगा आपका चार, ठीक है, बटे में कितना आ जाएगा सौ, ठीक है, फिर प्लस कुल है ना, ठीक है, तो कुल आपका यहाँ पे निकाल रहे हैं अपन मिश्रधन का फॉर्मूला लगा रहे हैं, यहाँ पे आ जाएगा पांच एक्स, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा एक धन कितना आ जाएगा छह गुणित गए छह और बटे में कितना आ जाएगा सौ और बराबर में कितना आ जाएगा आपका यहाँ पे बारह जीरो आठ जीरो। ठीक है, अब यहाँ पे आपको पता है कि जब सौ आपका पूरा ना कट नहीं कटता है तो अपन ने पहले भी सीखा था कि सौ को आपको बिल्कुल भी नहीं छेड़ना है। ठीक है, तो यहाँ पे अगली बार क्या आ जाएगा सौ एकम सौ, आठ चौके बत्तीस, तो कितना आ जाएगा चार एक्स गुणा एक सौ बत्तीस बटे में कितना आ जाएगा ये आ जाएगा प्लस यहाँ पे क्या आ गया पांच एक्स गुणा में सौ और एक छत्तीस, कितना एक सौ छत्तीस बटे में कितना आ जाएगा सौ और बराबर में बारह जीरो आठ जीरो। अब यहाँ पे देखना अजीब सी संख्या बन रही है पर इसको हल करना है। लघुत्तम कितना आ जाएगा सौ, सौ का अपन सीधा गुणा कर देते हैं बारह जीरो आठ, कितने जीरो आपके यहाँ पे अभी एक जीरो ही है। ठीक है, तो यहाँ पे कितना आपके दो जीरो ये वाले आ गए, अब लग गए आपके दो जीरो और इनका गुणा करके अपन लिख देते हैं कितना चार दूनी आठ, ठीक है चार दूनी आठ, चार तिरी बारह, बारह की दो हासिल आई कितनी एक, ठीक है, और चार एकम चार और एक पांच, तो यहाँ पे x plus यहाँ पे आपने गुणा किया पांच छक्का तीस, कितना आ गया पांच छक्का तीस। ठीक है, यहाँ पे पांच छक्के तीस आ गए। ठीक है, और यहाँ पे पांच तिरी पंद्रह, पंद्रह और तीन पंद्रह, पांच पंद्रह और तीन कितना हो गया आपका अठारह। ठीक है, पांच एकम पांच और यहाँ पे पांच एकम पांच और एक छह, कितना आ जाएगा x। ठीक है, ये अब दोनों को जोड़ दीजिए तो यहाँ पे आ जाएगा आठ, यहाँ पे जीरो और यहाँ पे छह और छह बारह। तो देखिए बिल्कुल पूरा का पूरा जीरो जैसे ही आपका हुआ तो आपका पूरा पूरा कट के आ गया। देखिए बारह हजार बारह बारह सौ आठ और यहाँ भी बारह सौ आठ, तो x बराबर कितना एक, यहाँ पे कितने जीरो तीन जीरो पूरे कट गए, तो कितना आ गया x की वैल्यू एक हजार आ गई। तो बस ये वैल्यू आई, अब उठा के अपने जहाँ पे पूछा गया रख दीजिए, कितना आ जाएगी एक आ जाएगी चार हजार, ठीक है, और एक आ जाएगी कितनी अपनी पांच हजार। ये देखिए इतना सा अमाउंट आना था, आपने इसको जबरदस्ती में अपन परेशान हो रहे थे, तो ये आपका आंसर आ गया। तो देखिए जो चीज पूछते जाते हैं वही आपकी बहुत आसान तरीके से हल होती हुई दिख रही है और ये आंसर आ जाए। क्लियर, चलिए ठीक है, ये आपका आंसर आ गया। अब चलते हैं अगले क्वेश्चन के पास। अगला क्वेश्चन आपके लिए ये आ रहा है क्या कि एस आई के अनुसार कोई राशि तीन वर्षों में आठ सौ और छह वर्षों में ग्यारह सौ होती है, तो वह राशि क्या है। तो बस आपको यहाँ पे हिसाब लगा लेना है क्या कि एक वर्ष का ब्याज कितना है। क्यों? क्योंकि आपको यहाँ पे पता है कि भैया ब्याज हमेशा कैसा होता है, सब बार समान होता है। साधारण ब्याज हर वर्ष कैसा मिलता है, समान। ब्याज के ऊपर ब्याज तो मिलता नहीं, नहीं तो वो क्या बन जाता है, चक्रवृद्धि ब्याज। तो बस देखिए एक स्टेप में आपको ये आंसर क्वेश्चन करके बताते हैं क्या कि आपका यहाँ पे एक है तीन वर्ष, तीन वर्षों का ब्याज आपको कितना मिल रहा है आठ सौ, ठीक है, और अगले छह वर्षों का ब्याज कितना मिल जाएगा आपको, छह वर्षों का मिल रहा है ग्यारह सौ, ठीक है। तो आपने यहाँ पे हिसाब लगाया कि तीन से आपका छह होने में आपका समय कितना लगा, आपको लगा है तीन तीन वर्ष का समय, और यहाँ पे आपका ब्याज भी कितना लगा है तीन सौ, ठीक है। तो एक वर्ष का ब्याज कितना समझ में आ रहा है आपको, एक वर्ष का ब्याज आपको समझ में आ रहा है कितना, सौ।
ठीक है, तो ये आ गया तीन सौ। तो तीन वर्षों का ब्याज आपको कितना समझ में आ रहा है, तीन सौ, तो एक वर्ष का कितना आ जाएगा, सौ। ठीक है, तो बस आपने यहाँ पे एक वर्ष का ब्याज निकाल दिया। अब अपन को समय कितने का दिया गया है, समय दिया गया है अपन को तीन वर्ष का। ठीक है, समय दिया गया है अपन को तीन वर्ष का। ठीक है, तीन वर्ष का समय दिया गया है और आपको यहाँ पे क्या प्राप्त है, मिश्रधन भी प्राप्त है। ठीक है, तो कुछ भी करके आप आंसर सीधा सीधा डायरेक्ट आप प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे आपने सबसे तीन वर्षों का अपन क्या निकाल लो, तीन वर्षों का अपन एस आई निकाल लो, कितना हो जाएगा आपका, तीन सौ हो जाएगा आपका एस आई। ठीक है, आपका कितना हो जाएगा, तीन सौ हो जाएगा एस आई। ठीक है, और ये क्या है आपका आठ सौ क्या है, मिश्रधन। ठीक है, ये क्या हो जाएगा आपका मिश्रधन। तो इस हिसाब से अपन कुछ भी करके आंसर निकाल सकते हो। आपको क्या आ जाएगा, आठ सौ हो गया आपका क्या, मिश्रधन। ठीक है, और तीन सौ क्या हो गया आपका एस आई, क्या हो गया, तीन वर्षों का दिया गया। यहाँ पे ध्यान से करना, ये आपका हो गया मिश्रधन और ये आपका क्या हो गया ब्याज। ब्याज कितना हो गया तीन सौ। तो साधारण ब्याज कितना, तो मूलधन कितना आने वाला है, मूलधन आ जाएगा कितना, पांच सौ रुपए। कितना आने वाला है, पांच सौ। तो ये आपका आंसर आ गया। तो देखिए पांच सौ कैसे आया, आपको यदि पता हो क्या कि मिश्रधन माइनस क्या होता है, मिश्रधन माइनस मिश्रधन माइनस ब्याज बराबर क्या होता है आपका मूलधन, तो वही हमने कर दिया। तो क्या आ गया पांच सौ रुपये आपका, क्या आ गया पांच सौ रुपये आ गया आपका, क्या आ गया पांच सौ रुपये आपका मूलधन आ गया। तो कैसे किया हमने, सबसे पहले तीन वर्षों का आठ सौ, छह वर्षों का कितना ग्यारह सौ। तो आपने हिसाब लगाया तीन वर्षों का ब्याज कितना होगा तीन सौ। यदि एक का ही पूछते तो एक वर्ष का कितना निकाल के दिखाया आपने सौ। अब आपके पास यहाँ पे तीन वर्षों के बाद कितनी हो गई राशि आठ सौ। तो हमने लगाया तीन वर्षों में आठ सौ, तीन वर्षों में आपको कितना का ब्याज मिल गया तीन सौ का ब्याज मिल गया। बस मिश्रधन में से घटा दिया, आंसर क्या आ गया पांच सौ। इतना सरल था, कुछ नहीं करना पड़ा। देखने में लग रहा था अजीब सा, क्या क्या करें क्या ना करें। ठीक है, या तो दूसरा तरीका क्या था, पहले आप ब्याज निकालते उसकी सहायता से अपन दर निकालते, दर की सहायता के बाद अपन उसका क्या निकाल लेते, मूलधन निकाल लेते। कुछ भी कर लेते, आंसर आना था। बस आपको हल करने का तरीका हमने यहाँ पे बता दिया, ये आपका पूरा पूरा जम जाएगा। अब ये किसी को नहीं समझ में आया तो यहाँ पे हम एक चीज और जमा देते हैं। जैसे आपको अभी पता है मिश्रण बराबर होता है मूलधन धन ब्याज। क्या होता है मूलधन धन ब्याज। तो मिश्रधन बराबर क्या जमा दिया अपन ने, मूलधन हो गया आठ सौ, ठीक है, मिश्रण, और यहाँ पे आपका ठीक है, यहाँ पे हमने जमा दिया क्या मिश्रधन, मिश्रधन कितना हो गया आठ सौ और मूलधन आपको पता करना, ब्याज जमा दिया तीन सौ। तो अभी भी कितना आ रहा है पांच सौ आ रहा है, तो हाँ आ रहा है। तो ये आपका सवाल हो गया। तो इस तरीके से जो चीज पूछते हैं वही चीज हम आपको निकाल के दिखा देते हैं, जिससे ना कोई दिक्कत होती ना कोई परेशानी। ठीक है, अब चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, कोई राशि सा, चक्र साधारण ब्याज के अनुसार पांच वर्षों में एक हजार, सात वर्षों में बारह सौ हो जाती है, तो वह राशि क्या है। फिर से देखना एकदम आसान, पांच वर्षों में एक हजार, ठीक है, और सात वर्षों में बारह सौ। तो आपने देखा दो वर्षों का ब्याज कितना पता चला, दो वर्षों का ब्याज हो गया दो सौ, तो एक वर्ष का कितना हो जाएगा सौ। यहां से कोई दिक्कत हुई नहीं। अब यहां पे आपको डेटा कब का दिया गया, पांच वर्षों का, तो पांच वर्षों का मिश्रधन कितना है, पांच वर्षों का मिश्रधन, पांच वर्षों का मिश्रधन है आपके पास एक हजार रुपए। ठीक है, तो पांच वर्षों का ब्याज कितना होने वाला है, एक माह एक वर्ष का लग रहा है सौ, तो पांच वर्ष का कितना लगेगा पांच सौ। ठीक है, कितना लग जाएगा पांच सौ। तो आपका मूलधन कितना आ जाएगा, मूलधन आ जाएगा आपका भी पांच सौ रुपए। क्या आ जाएगा, पांच सौ रुपए मूलधन आ जाएगा। ठीक है, तो ये आपने फिर से मूलधन वही का वही निकाल दिया। अब किसी के मन में ये क्वेश्चन कि सर हमेशा पांच सौ ही आंसर आएगा, तो नहीं भैया, ऐसा क्यों होने वाला है। तो बस ये आपका एकदम आसान तरीके से हमने आंसर एक और निकाल के दिखाया। फिर से क्या आ गया आपका पांच सौ ही आंसर आ गया। ठीक है, तो ये वाला क्वेश्चन हमने आपको फिर से करके दिखाया। तो ऐसा क्वेश्चन कभी भी आए तो आपको बिल्कुल हल कर देना है। अब चलते हैं हम अपने अंतिम क्वेश्चन की ओर। तो अब ये क्वेश्चन आपके लिए नया फिर से है, तो राशि और फिर दर ज्ञात करना है। तो हमने देखा दो वर्षों का आपका ब्याज कितना आने वाला है, चार हजार रुपए। ठीक है, और पांच वर्षों का कितना आ जाएगा आपका पचपन सौ। ठीक है, तो आपने यहाँ पे समय का अंतर देखा कितना है, तीन का अंतर यहाँ पे आ रहा है और यहाँ पे कितने का अंतर आ रहा है पंद्रह सौ का। ठीक है, तो एक बराबर कितना आ जाएगा आपका पांच सौ। तो एक वर्ष का ब्याज कितना मिल रहा है आपको पांच सौ रुपए। ठीक है, जैसे ही आपको एक वर्ष का ब्याज पता चल गया तो अपने पास सब कुछ डाटा है दो वर्ष का, तो दो वर्ष का ब्याज कितना हो जाएगा, दो वर्ष का ब्याज हो जाएगा एक हजार रुपए, और तो आ गया ये ब्याज, और मिश्रधन कितना है आपका, मिश्रधन है आपका चार हजार रुपए। तो मूलधन कितना आने वाला है, मूलधन आ जाएगा आपका तीन हजार रुपए। तो देखिए इतने आसान तरीके से ज्ञात कर दिया। तो अगली बार क्या आ जाएगा, मूलधन गुणित गए दर गुणित गए समय बटे में सौ बराबर में क्या चलता है, ब्याज। ठीक है, तो ब्याज बराबर आप जमा दीजिए, कितना आ जाएगा अगली बार, तो यहाँ पे आपका आने वाला है कितना ब्याज है आपका कितना एक हजार रुपए, बराबर में कितना आ जाएगा मूलधन आ जाएगा आपका तीन हजार। ठीक है, गुणा में क्या आ जाएगा, समय आपका है कितना दो वर्ष, और यहाँ पे आपको समय कितना दे दिया अपन ने दो वर्ष का। ठीक है, समय कितना हो गया आपका दो वर्ष। ठीक है, और यहाँ पे रेट आपको पता नहीं, तो बस इसको हल कर दीजिए। ठीक है, आपने यहाँ पे कितना आ गया सौ। ठीक है, तो यहाँ पे हमने इसको फिर से हल किया आपके लिए आंसर। ठीक है, तो आंसर आपने इसको हल किया कैसा, तो यहाँ पे आपने जीरो से एक जीरो कैंसिल, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल। ठीक है, अब यहाँ पे आपने इसको और किया, एक जीरो से एक जीरो और गया, तो आपका आर बराबर कितना बन जाएगा, आर बराबर बन रहा है आपका सौ बटे छः। ठीक है, कितना बन रहा है आपका सौ बटे छः, तीन दूनी कितना होता है छः होता है। ठीक है, तो ये आपने निकाला। ठीक है, तो आपने इसको हल किया, कैसा आ जाएगा, छः एकम छः, छः आठ कितना होता है अड़तालीस, क्या होगा छः आठ अड़तालीस। ठीक है, और यहाँ पे छः आठ अड़तालीस, और बचे कितने अपने पास, बचे अपने पास दो। ठीक है, बचे अपने पास दो, तो छह दूनी कितना हो जाएगा बारह, छह तिरी अठारह, यहाँ पे आपने इसको हल किया, छह एकम छह, बचे कितने अपने पास चार, और छह छिंग छत्तीस, सोलह सही दो बटे तीन आने वाला है, प्रतिशत क्या हो जाएगी आपकी दर हो जाएगी। तो ये आपका लास्ट क्वेश्चन था, तो इसको हमने अलग तरीके से भी नहीं, बिल्कुल सेम तरीका वही अपनाया, पहले हमने मूलधन निकाल के दिखाया, फिर आपको दर के सूत्र में मान करके निकाल दिया। तो इस तरीके से हमने साधारण ब्याज में जितने भी प्रकार के क्वेश्चन हो सकते थे हमने आपको करवा के दिखाए, जिसमें आपको हर एक प्रकार का क्वेश्चन हमने आपको ले यहाँ ला के खड़ा किया सामने और आपको एक एक क्वेश्चन बिल्कुल आसान तरीके से हल करवाया है। ठीक है, तो इस तरीके से हमने अपना आज दो दिन में ही मात्र क्या दो मात्र दो दिन में अपने साधारण ब्याज जैसा एक इंपॉर्टेंट टॉपिक बहुत इजी तरीके से समाप्त किया है। अगला टॉपिक हम लेके आएंगे चक्रवृद्धि ब्याज, जिसमें जितनी वेराइटी होंगी हम वो आपको सॉल्व कराएंगे, और फिर उसके बाद सबसे आखिरी में दोनों का मिक्सचर, सबसे महत्वपूर्ण पार्ट है साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज का मिक्सचर, वो हम आपके लिए लेके आएंगे। ठीक है, तो आज की क्लास को हम यहीं पर समाप्त करना चाहेंगे। इस तरीके से हम आज की क्लास से विदा लेना चाहेंगे। आज के लिए धन्यवाद और नमस्कार। आपका दिन शुभ हो, और यदि आपको शुभ तो होना ही होना चाहिए, क्यों? क्योंकि आप हमारे चैनल पे हैं, ठीक है, इसीलिए आपको आपका दिन हमेशा अच्छा जाएगा। लेकिन उससे पहले आपको हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करना है। जितना हो सके हमारे चैनल को लाइक कीजिए, ठीक है, और हमारे वीडियोस को लाइक कीजिए, ठीक है, और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है। आज के लिए धन्यवाद।